जब घड़ी सारा करें रात के आठ का तब बक्त होता है आर्बिया सच की आवाज का नमस्कार मैं हूँ संजब हरदवाज और आप देखने आर्बिया सच की आवाज हम हाजर है आज की ख़बरों के साथ मद्दप्रदेश चुनाव अव्यान समीती के अध्यच जोतिरादिस सिंदिया ने जब से कॉंग्रेस को नसीयत दिये तब से सारे कॉंग्रेसी एक जुट नजर आ रहे हैं आज हम आपको दिखा रहे हैं कि जब मुन्नलाल गोयल पंचसील नगर दुलपूर छेतर में जनसंपर करने पहुँचे तो बहाँ उनके साथ चत्रभू दनुलिया जोकी उस छेतर के पारसादें ने उनका स्वागत किया और उनके साथ पूरे छेतर में जगए जब संपर्क में रहे चत्रबोई दनौलिया स्वर्गी दर्सन सिंग एड़ुकेट के खेमे के माने जाते हैं और उनकी मुननलाल गोयल से कुछ कमी बनती है लेकिन आज यह देखने को मिला कि वे ना सिर्फ उनका स्वागत कर रहे थे बलकि जगे जगे उनके साथ भी नजर आ रहे थे लोगों से मिलवा रहे थे और कॉंग्रेस को बोट देने की अपील भी कर रहे थे यह सब कुछ गुना सीवपरी के सांसत और इस छेत्र के कद्दावर नेता जोतरदित सिंधिया के कहने पर हुआ है मुननलाल गोयल को इससे काफी रात महसूस हो रही होगी जिस तरीके से कॉंग्रेस एक जूट होकर चुनाव लड़ रही है उससे कॉंग्रेस की उम्मीदें और बढ़ती जा रही है हाला कि मुननलाल गोयल को जन संपर के दोरान भारी जन समर्दन भी प्राप्त हो रहा है उनके साथ मैलाएं, युबा, बुजुर्ग सभी कंदे से कंदा बिलाकर चलने हैं और यह द्रस से आपको मुरार के साथ पूरे सहर में देखने को मिल जाएगा जहां मुननलाल गोयल के साथ में बरिष्प नेता देविंद सर्मा जोकी सेरजिला कॉंग्रेस अद्यच हैं वे भी जगे जगे पर उनके साथ प्रचार करने हैं मुननलाल गोयल के स्वागत में जनता भी जगे जगे पर स्वागतदार बना रही है उन्हें माला पिना रही है तो कहीं उनको लड़ूँ से तौला जा रहा है आप सभी को पता है Reva 28 तारीक को मद्दान होना है और जैसे यसे मद्दान की तारीक नज़्दी को आती जा रही है प्रत्यासियों का जन्समपर्गी अतना ही तेज होता जा रहा है मुनालाल गोयल के साथ में जिस तरीके से सारे कॉंग्रेसी एक जूट होकर के इस चुनाव को लड़ रहे हैं निश्चित तौर पर कॉंग्रेस एक मजबूत इस्तिती में यहां नजर आ रही है आज की ख़वरों में बस इतना ही हम फिर मिलेंगे आपसे अगले पुरिटिन में आप देखते रहिए RBS News सच की आवाज जैए